अगर आप भी लेना चाहते हैं देश दुनिया की तमाम जानकारी तो आज ही सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को। साथ ही नीचे दिए बेल आइकन को जरूर दबाएं ताकि हर अपडेट आप तक पहुंच सके।
नमस्कार, Prabhasakshi न्यूज नेटवर्क पर आप सभी का स्वागत है। केंद्र शासित प्रदेश जम्मू-कश्मीर में विधानसभा चुनाव कराने सहित राजनीतिक प्रक्रियाओं को मजबूत करने की केंद्र की पहल के तहत प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी 24 जून को वहां के सभी राजनीतिक दलों के साथ बैठक की अध्यक्षता कर सकते हैं। सूत्रों के मुताबिक यह बैठक केंद्र द्वारा अगस्त 2019 में जम्मू-कश्मीर के विशेष दर्जे को निरस्त करने और इसे दो केंद्र शासित प्रदेशों में विभाजन करने की घोषणा के बाद से इस तरह की पहली कवायद होगी। इस बैठक में केंद्रीय गृह मंत्री amit shah और अन्य केंद्रीय नेताओं के भाग लेने की संभावना है। अधिकारियों ने बताया कि केंद्रीय नेतृत्व ने नेशनल कॉन्फ्रेंस के प्रमुख फारूक अब्दुल्ला, पीडीपी अध्यक्ष mehbooba mufti, jammu Kashmir अपनी पार्टी यानी जेकेएपी के अल्ताफ बुखारी और पीपुल्स कॉन्फ्रेंस के प्रमुख सज्जाद लोन को चर्चा के लिए आमंत्रित करने की प्रक्रिया शुरू कर दी है। mehbooba mufti ने तो बताया है कि उन्हें केंद्र से 24 जून को बैठक के लिए फोन आ भी गया है। mehbooba mufti ने कहा कि उनकी पार्टी जम्मू-कश्मीर के क्षेत्रीय राजनीतिक दलों को बातचीत के लिए बुलाने के केंद्र के निमंत्रण पर चर्चा करने के लिए रविवार को एक बैठक करेगी, जिसमें फैसला लिया जाएगा कि दिल्ली की बैठक में जाएं या नहीं। केंद्र के साथ बातचीत की संभावना के बारे में पूछे जाने पर माकपा नेता और People's Alliance for Gupkar Declaration यानी पीएजीडी के प्रवक्ता एम वाई तारिगामी ने कहा कि नई दिल्ली से कोई संदेश आएगा तो इसका स्वागत किया जाएगा। तारिगामी ने कहा, हमने केंद्र के साथ सार्थक जुड़ाव के लिए अपने दरवाजे कभी बंद नहीं किए हैं। गुपकार जम्मू-कश्मीर में कुछ पार्टियों का गठबंधन है, जिसमें नेशनल कॉन्फ्रेंस और पीडीपी शामिल हैं, जो केंद्र के अगस्त 2019 के फैसलों के बाद बनाया गया था। पिछले साल जिला विकास परिषद के चुनाव में पीएजीडी ने भाजपा और उसके सहयोगियों से ज्यादा यानी 280 में से 110 सीटों पर जीत हासिल की थी और नेशनल कॉन्फ्रेंस इस गठबंधन के भीतर 67 सीटों के साथ मजबूत हुई थी। भाजपा 75 सीटों के साथ सबसे बड़ी पार्टी बनकर उभरी थी। दूसरी ओर जेकेएपी के अध्यक्ष अल्ताफ बुखारी ने इस मुद्दे पर कहा, मैं स्वागत करता हूं। उन्होंने कहा कि यह मार्च 2020 की हमारी स्थिति की पुष्टि करता है, जब हमने यह स्पष्ट कर दिया था कि जम्मू-कश्मीर के लिए लोकतंत्र और राज्य का दर्जा बहाल करने के लिए संवाद ही एकमात्र तंत्र है। उन्होंने कहा, देर आए दुरुस्त आए, क्योंकि हमारी सभी समस्याओं का समाधान नई दिल्ली के पास है और कहीं नहीं है। हम आपको बता दें कि बुखारी को छोड़कर अन्य नेता जम्मू-कश्मीर के विशेष दर्जे को निरस्त किए जाने और तत्कालीन राज्य को दो केंद्र शासित प्रदेशों जम्मू-कश्मीर और लद्दाख में विभाजित करने के केंद्र के अगस्त 2019 के फैसले के बाद हिरासत में रह चुके हैं। सूत्रों के मुताबिक भाजपा और कांग्रेस की जम्मू Kashmir इकाइयों के भी इन चर्चाओं का हिस्सा होने की संभावना है, जिन्हें केंद्र शासित प्रदेश में सामान्य राजनीतिक प्रक्रियाओं को मजबूत करने के प्रयासों के हिस्से के रूप में देखा जा रहा है। केंद्र सरकार द्वारा जम्मू Kashmir की सभी क्षेत्रीय पार्टियों के साथ इस माह की समाप्ति से पहले माना जा रहा है कि 24 जून को बातचीत होने की संभावना है। अधिकारियों ने बताया है कि न्यायमूर्ति सेवानिवृत्त आर देसाई के नेतृत्व में परिसीमन आयोग, जिसे संसद में जम्मू Kashmir पुनर्गठन विधेयक के पारित होने के तुरंत बाद गठित किया गया था, कि अपने काम में तेजी लाने और अपनी रिपोर्ट प्रस्तुत करने की संभावना है। आयोग का गठन फरवरी 2020 में किया गया था और इसे इस साल मार्च में एक साल का विस्तार दिया गया था। इस बीच केंद्रीय गृह मंत्री amit shah ने जम्मू Kashmir में कार्यान्वित की जा रही अनेक विकास परियोजनाओं की समीक्षा की और कहा कि केंद्र शासित प्रदेश की जनता का समग्र विकास और कल्याण मोदी सरकार की शीर्ष प्राथमिकता है। amit shah ने कहा कि जम्मू Kashmir में केंद्र सरकार की योजनाओं की पहुंच 90% तक है। इसकी सराहना करते हुए उन्होंने कोविड 19 टीकाकरण अभियान में राज्य की 76% आबादी को टीका लगाए जाने, वहीं चार जिलों में तो शत प्रतिशत टीकाकरण के लिए उपराज्यपाल मनोज सिन्हा तथा उनकी टीम को भी सराहा। गृह मंत्रालय के बयान के अनुसार amit shah ने जम्मू Kashmir में कार्यान्वित की जा रही अनेक विकास परियोजनाओं की यहां समीक्षा की। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के पारदर्शिता के साथ विकास के मंत्र के आधार पर इन परियोजनाओं को लागू किया जा रहा है। जो गृह मंत्रालय ने बयान जारी किया है उसके अनुसार गृह मंत्री ने कहा कि जम्मू Kashmir की जनता का सर्वांगीण विकास और कल्याण मोदी सरकार की शीर्ष प्राथमिकता है। उन्होंने अधिकारियों से प्रधानमंत्री के विकास पैकेज, महत्वाकांक्षी परियोजनाओं तथा औद्योगिक विकास परियोजनाओं को तेजी से पूरा करने को कहा। गृह मंत्री ने निर्देश दिया कि शरणार्थी पैकेज के लाभ पाकिस्तान के कब्जे वाले जम्मू Kashmir, पश्चिम पाकिस्तान के सभी शरणार्थियों और उन सभी लोगों को जल्द से जल्द मिले जिन्हें Kashmir से पलायन करके जम्मू आकर बसना पड़ा। amit shah ने 3000 मेगावाट की पाकल डल और कीरू जल विद्युत परियोजनाओं को शुरू करने तथा अन्य ऐसी परियोजनाओं की गति तेज करने को भी कहा। उन्होंने अधिकारियों को पंचायती राज संस्थानों तथा शहरी स्थानीय निकायों को मजबूत करने के लिए सदस्यों को तत्काल प्रशिक्षण दिलाने, उनके बैठने की उचित व्यवस्था करने तथा सुगम कामकाज के लिए बेहतर उपकरण और अन्य संसाधन मुहैया कराने का निर्देश दिया। इसके साथ ही गृह मंत्री ने पंचायत सदस्यों को देश के अनेक हिस्सों का दौरा करने का भी निर्देश दिया ताकि उन्हें देश की विकसित पंचायतों की कार्यप्रणाली के बारे में जानकारी मिल सके। उन्होंने अधिकाधिक लोगों को मनरेगा के तहत रोजगार उपलब्ध करवाने के लिए इस योजना का दायरा बढ़ाने पर भी जोर दिया। साथ ही उन्होंने कृषि में आधुनिक तकनीक के इस्तेमाल की बात रखी ताकि किसानों की आमदनी बढ़ाई जा सके और हर जिले में कम से कम एक कृषि आधारित उद्योग खोला जा सके। गृह मंत्री amit shah ने कहा कि जम्मू-कश्मीर में सेब की गुणवत्ता और उत्पादन बढ़ाने के लिए काम किया जाना चाहिए ताकि सेब किसानों को उनकी उपज का अधिकतम मूल्य मिल सके। केंद्रीय गृह मंत्री amit shah द्वारा बुलाई गई बैठक में राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार अजीत डोभाल, केंद्रीय गृह सचिव अजय भल्ला, केंद्र सरकार तथा जम्मू-कश्मीर प्रशासन के शीर्ष सुरक्षा और खुफिया अधिकारी शामिल हुए। आधिकारिक सूत्रों ने बताया कि गृह मंत्री को जम्मू-कश्मीर में मौजूदा सुरक्षा स्थिति और वहां किए जा रहे सुरक्षा उपायों के बारे में भी जानकारी दी गई। उन्होंने कहा कि शीर्ष अधिकारियों ने amit shah को नियंत्रण रेखा और पाकिस्तान से लगी अंतर्राष्ट्रीय सीमा पर स्थिति के बारे में भी जानकारी दी। इस बीच जम्मू-कश्मीर के उपराज्यपाल मनोज सिन्हा ने कहा है कि सरकार जल्द ही वार्षिक अमरनाथ तीर्थ यात्रा आयोजित करने पर फैसला करेगी, लेकिन साथ ही उन्होंने यह भी स्पष्ट किया कि लोगों की जान बचाना प्रशासन की, सरकार की सर्वोच्च प्राथमिकता है। हिमालय के ऊंचाई वाले हिस्से में 3880 मीटर ऊंचाई पर स्थित भगवान शिव की गुफा मंदिर के लिए छप्पन दिवसीय यात्रा 28 जून को पहलगाम और बालटाल मार्गों से शुरू होनी है और यह यात्रा 22 अगस्त को समाप्त होगी। यह पूछे जाने पर कि क्या इस साल अमरनाथ तीर्थ यात्रा होगी, मनोज सिन्हा ने संवाददाताओं से कहा, मैं पहले ही कह चुका हूं कि लोगों की जान बचाना ज़्यादा जरूरी है। कोविड महामारी को ध्यान में रखते हुए हम जल्द ही इस पर फैसला लेंगे। उल्लेखनीय है कि वर्ष 2020 में महामारी के कारण अमरनाथ तीर्थ यात्रा को रद्द कर दिया गया था। उधर लोकसभा अध्यक्ष om birla ने कहा है कि संसद के नए भवन की जरूरत है और जब दोनों सदनों ने नए संसद भवन के निर्माण के बारे में आग्रह किया था तब लोकसभा या राज्यसभा के किसी सांसद ने इसका विरोध नहीं किया था। लोकसभा अध्यक्ष ने सत्रहवीं लोकसभा के दो साल पूरे होने के अवसर पर एक संवाददाता सम्मेलन में यह बात कही। उन्होंने कहा कि इसका निर्माण कार्य कार्यक्रम से 16 दिन पीछे चल रहा है, हालांकि इसे अक्टूबर 2022 तक पूरा कर लिया जाएगा। इसके अलावा एक प्रश्न के उत्तर में उन्होंने कहा कि संसद के मानसून सत्र की तैयारियां चल रही हैं।
काल में जो मानसून सेशन है वो होगा या नहीं होगा, इस दुविधा को कैसे दूर किया जाएगा?
मंत्रिमंडल की समिति ये फैसला करती है कि मानसून सत्र की बैठक कब से शुरू होनी है और कब तक होनी है। इसकी अनुशंसा संसद को भेजती है, उसके आधार पर फिर हम संसद के कार्रवाई को चलाने का काम करते हैं। निश्चित रूप से इस बात की आशंका नहीं होना चाहिए, संसद का मानसून सत्र चलेगा और निश्चित रूप से इसकी व्यापक तैयारी संसद ने की है।
सर, कोविड में पिछले लॉकडाउन के समय ये भी सवाल आया था कि बहुत सारे ऐसे स्टाफ हैं पार्लियामेंट के अंदर जिनको कोविड हुआ और कोविड के जो बचाव के लिए जितने भी कदम उठाने चाहिए वो भी कर रहे हैं। क्या वैक्सीनेशन सारे स्टाफ का हो चुका है या फिर वैक्सीनेशन ड्राइव अभी भी बाकी है?
वैक्सीनेशन 445 माननीय सदस्यों का वैक्सीनेशन हो चुका है। सचिवालय के सभी कर्मचारी वैक्सीनेशन ले लिए गए हैं। हमारी कोशिश है 21 तारीख से जब वैक्सीन का ड्राइव चलेगा, जब जो माननीय सदस्य बचे हैं उनका भी और माननीय संसद सदस्यों के काम करने वाले व्यक्तियों को भी हम प्रयास करके वैक्सीनेशन की कार्रवाई करें ताकि सब वैक्सीनेशन लगा लें।